बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम।
मेरा नाम नासिया है। मेरी बचपन की सहेली का नाम इरम था और वो मेरी सबसे अच्छी दोस्त थी। वो बचपन से मेरे साथ बहुत अटैच थी और हर वक्त मेरे साथ ही रहती थी। हम साथ पले बढ़े थे। एक दिन मेरा रिश्ता आया तो वो रोने लगी, कहने लगी कि तुम मुझे छोड़ कर ना जाना, वरना मैं मर जाऊंगी, तुम मना कर दो। उसकी हालत देखकर मैंने इनकार कर दिया। दो तीन बार ऐसा ही हुआ, रिश्ता आता तो वो मुझे इनकार करने को कहती थी। मुझे समझ नहीं आती थी कि वो मना करने को क्यों कहती है। कुछ माह बाद दोबारा एक और रिश्ता आया। इस बार मेरे घर वालों ने मुझे इनकार न करने दिया क्योंकि लड़का बहुत हैंडसम था और दुबई में होता था। मैंने भी हाँ कर दी और मेरी मंगनी हो गई। मुझे अंदाज़ा था कि इरम बहुत नाराज़ होगी, मगर उसने तो हंगामा मचा दिया और मुझसे दोस्ती ख़त्म करने की धमकी देकर चली गई। मैंने उसे मनाने की बहुत कोशिश की, मगर वो नाराज़ हो गई थी क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि हमारे बीच कोई भी आए। उसे नाराज़ हुए एक महीना हो गया था। एक दिन इरम की बड़ी बहन मुझसे मिलने आई और कहने लगी, इरम चुपचाप सी हो गई है, खोई खोई सी रहती है और अक्सर घर से बगैर किसी को बताए कहीं चली जाती है। उसके सारे घर वाले बहुत परेशान थे। उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं पता चलाऊं कि इरम को क्या हुआ है। इरम मुझे क्या बताती, उसने तो मुझसे सारे ताल्लुक ही ख़त्म कर दिए। मैंने उससे एक दो बार पूछने की कोशिश भी की, मगर वो मुझे देखते ही दरवाज़ा बंद कर देती। एक दिन मैंने अपनी खिड़की से देखा कि इरम घर से काली चादर ओढ़े बाहर निकल रही थी। मुझे अजीब लगा, वो मुंह छुपाए घर से बाहर क्यों जा रही थी। मुझे तजस्सुस हुआ। मैंने उसका पीछा करने का फैसला कर लिया। मैं उसके पीछे पीछे चलने लगी। वो घर से निकलकर फ़कीरों की बस्ती में चली गई। एक झोंपड़ी के आगे रुककर वो अंदर चली गई। मुझे शौक लगा कि वो यहाँ क्यों आई है। कुछ देर बाद वो वहां से निकल गई। मैं फौरन झोंपड़ी के अंदर गई कि देखूं किससे मिलने आई थी, मगर वहां कोई भी नहीं था। मैं हैरान होते हुए वापस आ गई। वो पहले मुझसे कुछ नहीं छुपाती थी, अब जाने उसे क्या हो गया था। दो दिन बाद मैंने फिर से उसका पीछा किया तो ये जानकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि वो किसी लड़के से मिलती है। मुझे बहुत गुस्सा आया कि मुझे मंगनी से मना करती है और खुद यहाँ चक्कर चला रखा है। उस लड़के ने सर पर कैप पहन रखी थी, वरना मैं देख लेती कि वो कौन है।
अगले दिन मैं बहन के साथ शादी की शॉपिंग करने गई तो एक रेस्टोरेंट में इरम को किसी लड़के के साथ बैठा देखा। मैंने उसे रंगे हाथों पकड़ने का फैसला किया। मैंने जानबूझकर दूर से ही उसे आवाज़ दी। मेरी आवाज़ सुनते ही वो लड़का फौरन भाग गया और इरम का रंग फाक हो गया। मैंने उससे जाकर पूछा कि ये क्या चक्कर है। कहने लगी, मैं एक लड़के को पसंद करती हूँ, प्लीज़ किसी को ना बताना। मैंने कहा कि मुझे उस लड़के से मिलवाओ, मैं खुद तुम्हारी शादी करवाऊंगी। मगर वो उस लड़के को मिलवाने पर तैयार ही नहीं होती थी। कहती थी वो बहुत शर्मीला है, तुमसे नहीं मिलेगा। मुझे शक होने लगा कि शायद मैं इस लड़के को जानती हूँ, तभी वो मुझसे मिलने से गुरेज करता है। जब काफ़ी दिन यूं ही गुजर गए और इरम उस लड़के को मिलवाने पर राज़ी ना हुई तो एक दिन मैं इरम का मोबाइल चुरा लिया। घर आकर उस लड़के को इरम बनकर मैसेज किया और मिलने के लिए बुलवा लिया। अगले दिन मैंने इरम की काली चादर ली और मुंह छुपाकर उस बस्ती में देखने चली गई कि कौन है वो। थोड़ी देर बाद वो लड़का आ गया। जैसे ही उसने सर से कैप उतारी तो मैंने उसे देखा। मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। वो मेरा मंगेतर था। मैंने नकाब हटाया तो वो मुझे देखकर घबरा गया, माफी मांगने लगा। उसने मुझे बताया कि जब से हमारी मंगनी हुई थी, इरम उसे रोज कॉल करके अपनी तरफ माइल करने की कोशिश करती थी। आहिस्ता आहिस्ता मेरा मंगेतर भी उसकी जानिब राग़िब होने लगा। वो दोनों मुझसे छुप कर निकाह भी कर चुके थे। ये सब जानकर मेरी जान ही निकल गई। मेरी दोस्त और मेरा मंगेतर मेरे साथ ऐसा करेंगे, मुझे यकीन नहीं आया। इरम से पूछा तो कहने लगी, जब भी तुम्हारा रिश्ता आता था तो मैं बहुत जलती थी, क्योंकि तुम बहुत खूबसूरत थी और मैं नहीं। तुम्हारे बहुत सारे रिश्ते आते थे और मेरा कोई रिश्ता नहीं आता था। जब तुम्हारी मंगनी हुई तो मैंने फैसला कर लिया कि इस लड़के से मैं शादी करूंगी, क्योंकि वो बहुत अमीर था। इसीलिए मैंने उसको अपने जाल में फंसाकर निकाह कर लिया। मैंने उस दिन के बाद से उन दोनों से ताल्लुक तोड़ लिया। मैंने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया। अल्लाह ने मेरा बदला भी खूब लिया। कुछ अरसे बाद पता चला कि उस शख्स ने इरम से पहले भी छुप कर निकाह किया हुआ था। उसने इरम को भी धोखा दिया था। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मैं बच गई, वरना वो लड़का मुझे भी धोखा दे देता। सच है, जो किसी दूसरे के साथ बुरा करता है उसके साथ भी बुरा ही होता है।
आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। कहानी सुनने का शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।